तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों Rpsc second grade भर्ती की परीक्षा तिथि को स्थगित करने को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी के द्वारा second grade भर्ती परीक्षा का आयोजन करवाना जाना प्रस्तावित है दोस्तों, और संतानवे सौ साठ पदों पर इस भर्ती का नोटिफिकेशन आया था और इसकी एक जो एग्जाम डेट है सत्रह दिसंबर से थी, लेकिन दोस्तों लगातार छात्रों की मांग, फॉर्म रीओपन की मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे थे और गुजरात तक छात्र पहुंच गए थे। इसीलिए दोस्तों आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड भर्ती में छात्रों को मौका नहीं दिया है, लेकिन second grade भर्ती में दो साल की जो आयु सीमा में छूट मिली है दोस्तों, उसका दोस्तों यहाँ पर फैसला लिया गया है और इस भर्ती के फॉर्म रीओपन किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बोर्ड का बहुत बड़ा फैसला है, आप वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। अभी तक अगर बात करें दोस्तों सवा बारह लाख फॉर्म है इसमें, लेकिन अब फॉर्म रीओपन होने के बाद लगभग एक लाख फॉर्म और भरे जा सकते हैं, क्योंकि एक तो दो साल की जो आयु सीमा में छूट मिली है उसका भी लाभ छात्रों को मिलेगा। इसके साथ नए छात्रों के लिए भी फॉर्म रीओपन किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, पूरी अपडेट इस वीडियो में मिलेगी, आप वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो लगातार छात्रों की मांग को देखते हुए आरपीएससी ने ये बहुत बड़ा फैसला लिया है। अभी जो फॉर्म भरे गए हैं वो आप कुछ इस प्रकार से हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बारह लाख से ज़्यादा इस भर्ती में फॉर्म भरे हैं। कंपटीशन काफ़ी टाइट रहेगा, लेकिन दोस्तों वहीं second grade भर्ती की जो फॉर्म रीओपन की मांग है, छात्रों की संशोधन की जो मांग है कि द्वारा से इसमें जो नियम है उसको लागू करके विज्ञप्ति में संशोधन करके दोस्तों नोटिफिकेशन जारी करने की मांग कर रहे हैं। अभी भी अगर बात करें तो काफ़ी सारे second grade के पद खाली चल रहे हैं, हालांकि गेस्ट फैकल्टी के द्वारा उन्हें भरा जाएगा। लेकिन इसी बीच दोस्तों आपके लिए अच्छी खबर ये है कि Rpsc second grade भर्ती के फॉर्म रीओपन करेगी और सत्रह हज़ार भर्तियों में संशोधन पर नज़र थी second grade की। लेक्चरर की दोस्तों ऐसा हो नहीं पाया, लेक्चरर की एग्जाम भी हो गई क्योंकि लेक्चरर के लिए समय कम था। अगर फॉर्म रीओपन करते तो एग्जाम डेट काफ़ी आगे बढ़ जाती और इस समय एग्जाम को करवाना काफ़ी टफ था। अभी बोर्ड के पास समय है दोस्तों, हालांकि आपकी एग्जाम डेट भी बढ़ेगी। जी हाँ दोस्तों, एग्जाम डेट बढ़ेगी, फॉर्म रीओपन मात्र दस से पंद्रह दिन के लिए ही किए जाएंगे और कम दिन के लिए, और इतने दिन के अंदर आपको इसमें फॉर्म भरने होंगे। जो भी छात्र हैं, जो नए छात्र हैं वो भी भर सकते हैं और जो दो साल की आयु सीमा के दायरे में आते हैं वो भी छात्र इसमें आवेदन कर पाएंगे।